So hello everyone, welcome to our online learning platform SPLessons Competitive Exam. So बच्चों हमारी सीरीज चल रही है सक्सेस बूस्टर सीरीज, जिसमें हम कंप्लीट कोर्स ऑफ फिजिक्स की बात करने वाले हैं बच्चों। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बच्चों डिकेइंग प्रोसेस। तो all decaying process like alpha decay, beta decay and gamma decay at one shot हम उसको पढ़ेंगे, जो नीट जेई के साथ साथ board exams, school level physics और कॉलेज लेवल फिजिक्स के लिए भी यूजफुल है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं बच्चों तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए and share with friends. Okay, so बात करते हैं बच्चों, सबसे पहले डिकेइंग प्रोसेस में एक चीज़ आती है Rutherford experiment. So the first is that Rutherford experiment. Okay, Rutherford experiment क्या था बच्चों? He put a sample of radioactive substance in a lead box. तो सबसे पहले इन्होंने किया क्या था, इन्होंने एक लेड बॉक्स लिया एंड ये कुछ इसका प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट है जो आपने पहले भी पढ़ रखा है, लाइक दिस। अब यहाँ पे बच्चों क्या हुआ, डिफरेंट रेज निकली। ओके, तो उनको प्लेट्स पर देखा गया, जैसे ये पॉजिटिव प्लेट है and this is negative plate. Okay, तो ही put a sample of radioactive substance in a lead box. Okay, ये पीबी का बॉक्स है बच्चों, PB means lead. Okay, best absorber of nuclear radiations, ये पीबी बॉक्स क्यों लिया गया बच्चों, ये एनसीईआरटी की लाइन है। Best absorber, best absorber of nuclear radiations, of nuclear radiations. Okay बच्चों, यहाँ पे जो है बच्चों, यहाँ पे रेडियम रखा था इन्होंने, दिस इज रेडियम। ओके, अब इसमें से जो रेज निकली बच्चों, तो इन्होंने देखा कि gamma rays जो है वो तो बिना डिफ्लेक्ट हुए सीधी निकल गई। ओके, और जो Beta रेज थी बच्चों वो इस पॉजिटिव प्लेट की तरफ अट्रैक्ट हुई, this is beta rays. Gamma rays बिना डिफ्लेक्ट हुए सीधी निकल गई बच्चों, और Alpha रेज जो थी वो नेगेटिव प्लेट की तरफ डिफ्लेक्ट हुई, Alpha rays. ओके बच्चों, so radiation which deflects towards negative plate उसको बोल दिया आपने alpha rays, radiation which deflects toward positive plate उसको आपने बोल दिया beta rays, and radiation which is undeflected उसको आपने बोल दिया gamma rays. Okay, so alpha rays क्या हुआ, this is the stream of positive charge particles. So इसके लिए हमारे को Alpha रेज के बारे में क्या पता पड़ा बच्चों, Alpha रेज के बारे में एक चीज पता पड़ी that alpha रेज से क्या पता पड़ा, these are stream of positive charge particle, these are stream of positive charged particles. Okay बच्चों, है ना, ये पार्टिकल नेचर बता रहा है इसका। Beta रेज क्या होंगी बच्चों, these are the streams of negative charge particles. तो Beta rays के बारे में हमें क्या पता पड़ा, these are the stream of negative charge particles, ये इनकी नेचर हो गई बच्चों। gamma rays क्या है बच्चों, जो आप सबने पहले भी पढ़ा रखा है मैंने, these are the electromagnetic waves, these are electromagnetic waves. Okay, तो रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता पड़ा कि जो Alpha रेज जो है वो stream of positive charge particles हैं, Beta रेज जो है वो stream of negative charge particles हैं, and the gamma rays these are the electromagnetic waves. Okay बच्चों, अब हम पढ़ेंगे इनकी प्रॉपर्टीज। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम तीनों की प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, Alpha Beta एंड Gamma की। सो एक तरफ हम लिख देते हैं alpha, beta and gamma. Okay बच्चों, सबसे पहले लिखेंगे अपन फीचर्स कि इनको, इनके क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं बच्चों। वो है Alpha पार्टिकल्स में, Beta पार्टिकल्स में एंड Gamma particles में। ओके बच्चा पार्टी, सबसे पहला फीचर आता है आइडेंटिफाई कैसे करें। आइडेंटिफाई, इसको आइडेंटिफाई कैसे करें, तो Alpha पार्टिकल को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे बच्चों, हीलियम न्यूक्लियस है ये, दिस इज हीलियम न्यूक्लियस. बच्चों नीट में आया हुआ है ये Alpha पार्टिकल जो है वो हीलियम न्यूक्लियस है, या आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो डबल आयनाइज्ड हीलियम आयन है ये, जिसको आप कैसे लिखते हो two H E four. Okay, so double ionized helium ion है alpha particles. Okay, beta particles की बात करें तो फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन सही है, फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स। ओके, जो आप इन दो, इन दो होते हैं बच्चों, यहाँ पे एक तो इसको ऐसे शो करते हैं और, और एक को शो करते हैं ऐसे। इनके बारे में भी अपन डिस्कस करेंगे ये क्या चीज़ है। ओके, gamma rays क्या है बच्चों, आपको बता रखा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, या आप ब्रैकेट में इसको ऐसे भी लिख सकते हो फोटॉन्स हैं ये। ये इनके आइडेंटिफिकेशन हो गया। चार्ज की बात करते हैं बच्चों, सेकंड आइडेंटिफिकेशन आता है इनका चार्ज, या सेकंड फीचर आता है इनका चार्ज। ये इन पे चार्ज कितना होता है बच्चों, बता रखा है twice of proton means plus two E. इस पे जो चार्ज होता है वो इलेक्ट्रॉन के इक्वल होता है, and these are the neutral, मतलब नो चार्ज न्यूट्रल होते हैं बच्चों। gamma rays जो होती हैं ये गामा पार्टिकल्स न्यूट्रल होते हैं बच्चों। मास की बात कर लें, थर्ड फीचर आता है बच्चों मास। ओके, मास जो होता है Alpha पे वो कितना होता है, 4 times of mass of proton, 4 times of mass of proton. Okay, अब देखो Beta पार्टिकल में बच्चों अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी तो ये बताया जाता है कि rest mass of Beta, rest mass of Beta particles which is equals to rest mass of electron, rest mass of electron. Okay, और अगर gamma rays की बात करो तो इनका रेस्ट मास कितना होता है बच्चों, आपको पता है ये फोटोन की क्वालिटी है, रेस्ट मास कितना हो जाएगा इनका, जीरो हो जाएगा। ओके, फिर फोर्थ फीचर आता है बच्चों इनका speed. So we can write the fourth feature, 1 minute, अपन ऐसे लाइन खींच के इसको सही कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे फीचर्स हैं, यहाँ पे Alpha है, यहाँ पे Beta है एंड यहाँ पे गामा है। फोर्थ फीचर हम बात कर रहे थे बच्चों किसकी, स्पीड की। स्पीड कितनी होती है बच्चों, अप्रोक्सीमेटली आप इसकी स्पीड अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी लिखोगे तो ten to the power seven metre per second. It means their speed depend on the nature of the nucleus, so it's a characteristic speed. ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ओके, इसकी स्पीड भी अप्रोक्सीमेटली होती है ten to the power seven metre per second. But Beta particles come out with different speed from the same type of nucleus. ये चीज ध्यान रखनी बच्चों की, जो Beta पार्टिकल्स होते हैं come out with different speed from the same type of nucleus, therefore can not be a characteristic speed. ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक स्पीड नहीं है, Alpha पार्टिकल में कैरेक्टरिस्टिक स्पीड है, Beta पार्टिकल की नहीं है। ओके, ओनली गामा पार्टिकल का आपको पता है only c equals to ten to the power eight metre per second, ये speed of light. Okay, only ten to the power 3 into ten to the power 8 meter per second. Gamma photons come out with same speed from all type of nucleus, so cannot be a characteristic speed. Okay, ये सारा इनका हो गया। काइनेटिक एनर्जी की अगर हम बात करें, अगर हम बात करें काइनेटिक एनर्जी के बारे में, तो इनमें मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है इनकी काइनेटिक एनर्जी, इनकी काइनेटिक एनर्जी भी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है, और इनकी काइनेटिक एनर्जी भी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है। ओके, एनर्जी स्पेक्ट्रम बात करें बच्चों, सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल एनर्जी स्पेक्ट्रम। ओके बच्चों, एनर्जी स्पेक्ट्रम जो होता है कैसा होता है, लीनियर होता है एंड डिस्क्रीट होता है, लीनियर एंड डिस्क्रीट।
Okay, इसका जो Beta स्पेक्ट्रम जो होता है, Beta का जो एनर्जी स्पेक्ट्रम होता है बच्चों, वो कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम होता है, कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम। और इसका भी यहाँ पे सेम होता है, गामा का और Alpha का सेम होता है, linear and discrete, linear and discrete. Okay बच्चों, अब नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं अपन। ये यहाँ पे हमने लिख दिया वापस फीचर्स, ये Alpha पार्टिकल के लिए, ये Beta पार्टिकल के लिए, and this is for gamma particles. Okay, अब नेक्स्ट फीचर आता है ionization power, means IP, ionization power. तो याद रखना आपको Alpha की आयनाइजेशन पावर सबसे ज़्यादा, then Beta की और लास्ट में गामा की। ओके, अब इनका कंपैरिजन पूछा जाता है बच्चों जनरली। तो कंपैरिजन में अगर आप देखोगे तो ये देखोगे कि ten thousand times of gamma rays, इसकी जो आयनाइजेशन पावर होती है वो होती है ten thousand times of gamma rays. Okay, ये होती है hundred times of gamma rays, hundred times of gamma rays. तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो बच्चों, one upon hundred times of alpha, या इसका एक चीज और हो सकता है कि one upon hundred times of alpha. Okay, इसके लिए तो वन होगी होगी ऑब्वियसली, because इसकी तरफ से अपन क्या कर रहे हैं, <clears throat> imagination कर रहे हैं, इसकी तरफ से कंपैरिजन कर रहे हैं। तो या आप इसको ऐसे लिख सकते हो one upon hundred times of beta. तो इसका मतलब हमने ये देख लिया, डेटा याद भी रहे तो नहीं रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, याद रहे तो अच्छी बात है, लेकिन आयनाइजेशन पावर का आपको ऑर्डर याद होना चाहिए कि Alpha की आयनाइजेशन पावर सबसे ज़्यादा, then Beta की, then गामा की। ओके, और जो फिर नेक्स्ट आता है पेनिट्रेशन पावर। पेनिट्रेशन पावर तो एक चीज़ याद रखना बच्चों, जिसकी आयनाइजेशन पावर जितनी ज़्यादा होगी उसकी पेनिट्रेशन पावर उतनी कम होगी। इसका मतलब पेनिट्रेशन पावर सबसे कम किसकी होगी, Alpha की, और सबसे ज़्यादा किसकी होगी, गामा की। तो we can write gamma then beta and then alpha. Okay, penetration power जो होती है Alpha की वो गामा के कंपैरिजन में one upon ten thousand time होती है। So one upon ten thousand times of gamma rays. Okay, just इसका अपोजिट कर वन अपॉन कर दिया ना अपन ने, ये ten thousand time of gamma rays था, ये one upon ten thousand of gamma rays हो गया। ये hundred times of gamma rays था, ये one upon hundred times of gamma rays हो जाएगा, ये one upon hundred times of gamma rays. या हम बोल सकते हैं Alpha का कितना टाइम्स हो गया, ये हंड्रेड टाइम्स हो गया। ओके, इसके लिए हम लिख सकते हैं वन, या हम लिख सकते हैं hundred times of hundred times of beta. Okay बच्चों, अब आता है बच्चों effect of electric field and magnetic field. So the last feature is that effect of electric field and magnetic field B. तो electric field and magnetic field deflection होगा, ये डिफ्लेक्ट होते हैं। ओके, डिफ्लेक्शन इसमें भी होगा, लेकिन इसमें जो डिफ्लेक्शन होगा वो Alpha के कंपैरिजन में ज़्यादा होगा, मींस मोर देन Alpha. और ये तो डिफ्लेक्ट होते ही नहीं है, तभी तो सीधे निकल जाते हैं, नो डिफ्लेक्शन। ओके, सो हमने देखा बच्चों Alpha, Beta और gamma rays तीनों में क्या कंपैरिजन था। अब टाइप ऑफ radioactive decay पढ़ते हैं। So the next heading is that type of radioactive decay, type of radioactive decay process. Okay, alpha decay की बात करते हैं बच्चों, सबसे पहला आता है Alpha decay. ओके, इसमें क्या होता है, mass number decrease by four, mass number decrease by four and atomic number decrease by two, and atomic number decrease by two. Mass number four से डिक्रीज हो जाएगा, एटॉमिक नंबर टू से डिक्रीज हो जाएगा। ओके, अब इसको जैसे इक्वेशन में शो करते हो, ये एक्स जेड ए है। ओके, ये क्या है बच्चों, पेरेंट है। ओके बच्चा पार्टी, ओके। अब जब आप इसका Alpha decay करोगे बच्चों तो जेड में कितने का डिक्रीजमेंट आएगा, दो का। ओके, इसमें अगर यहाँ पे जेड है तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे बच्चों, जेड माइनस टू। ए में कितने का डिक्रीजमेंट आएगा, फोर का। It means यहाँ पे अगर ए है तो यहाँ पे क्या लिखोगे, ए माइनस फोर। तो ये पेरेंट न्यूक्लियर हो गया, ये क्या होगा बच्चों, डॉटर न्यूक्लियाई। इसको क्या बोलोगे आप, डॉटर न्यूक्लियाई। और यहाँ पे इसकी जगह, यहाँ पे जो ये हुआ है इसकी जगह निकलेगा एक टू एच ई फोर, जिसको आप बोलोगे Alpha. ओके, अब एक चीज और याद रखने की जरूरत है जो नीट में या जेई में सबसे ज्यादा पूछी जाती है इसमें, दैट कि इस, इस ये जो डिके हो रहा है बच्चों, इसमें टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट जो है इज लेस देन होगा मास ऑफ पेरेंट। ये चीज आपको याद रखनी है कि in this decay, in this decay total mass of product, total mass of product is less than mass of parent, Okay, इसका मतलब मास ऑफ पेरेंट ज़्यादा होगा टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट से। Okay, this difference in mass appears as kinetic energy of the products. बच्चों ये भी पूछा गया है, ये जो डिफरेंस आ रहा है ये किसके फॉर्म में अपीयर होगा? So this difference in mass, this difference in mass appear as kinetic energy of the products, kinetic energy of the products. Okay, so अगर आप लिखोगे डिसइंटीग्रेशन एनर्जी लिखोगे या आप क्यू वैल्यू लिखोगे, सो कैसे लिखेंगे बच्चों? नेक्स्ट आता है अपन डिसइंटीग्रेशन या क्यू वैल्यू कैसे लिखें। सो डिसइंटीग्रेशन, और आप इसको क्या बोलते हो, डिसइंटीग्रेशन एनर्जी, या इसका एक नाम और है बच्चों Q value for alpha decay. Okay, so ये कैसे लिखोगे बच्चों? ये लिखोगे आप Q which is equals to mass of X minus of mass of Y minus of mass of helium multiplied by C square. Okay बच्चों, सो Q किसके इक्वल हो जाएगा? Mass of X minus mass of Y minus of mass of helium multiplied by C square. Okay, फिर आता है बच्चों Beta decay. Beta decay की बात कर लेते हैं हम। Beta decay, Beta decay में क्या होता है बच्चों? The the basic nuclear process undergoing beta minus decay is the conservation of neutron to photon. Okay, so बस सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो आता है the basic nuclear process, the basic nuclear process underlying beta minus decay. दो तरह के होते हैं बच्चों, एक तो Beta प्लस डीके, एक beta minus decay. Underlying beta minus decay is the conversion of neutron to photon, is the conversion of neutron to photon. Okay, it means होगा क्या, न्यूट्रॉन जो कन्वर्ट होगा वो होगा फोटोन में, वो क्या पूरी एक तो निकालेगा इलेक्ट्रॉन प्लस एंटी न्यूट्रिनो, इसको क्या बोलते हैं बच्चों, anti neutrino. Okay, when neutron is converted into proton तो निकलता है electron plus anti neutrino. Okay, तो इसकी अगर आप इक्वेशन लिखोगे तो किस तरह से लिखोगे बच्चों, देखो अभी इसको लिख के बताते हैं। इसकी इक्वेशन आएगी बच्चों, जैसे कोई एक्स जेड ए है, ओके, वो अब बच्चों एक्चुअली में जब Beta माइनस डीके होगा तो इस ए पर तो कोई इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन जेड में क्या होगा, प्लस वन हो जाएगा। ओके, देखो Beta माइनस डीके करोगे तो आएगा प्लस वन, और Beta प्लस डीके करोगे तो आएगा माइनस वन। ओके बच्चों, सो अगर आप इस डीके का इक्वेशन लिखोगे so you can write X जो होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा वाई में, लेकिन यहाँ पे हो जाएगा जेड प्लस वन, ओके, और यहाँ पे हो जाएगा ए, ए में कोई चेंज नहीं होता, जेड में वन इंक्रीज हो जाता है, और यहाँ पे निकलेगा एक इलेक्ट्रॉन जिसको आप शो करते हो ऐसे। देखो बच्चों ये भी इलेक्ट्रॉन ही है जिस पे माइनस वन चार्ज है, इलेक्ट्रॉन और प्लस निकलेगा एंटी न्यूट्रिनो। ओके, एक चीज़ और जो कि केमिस्ट्री में भी पढ़ाई जाती है कि after beta minus decay neutron upon proton का जो रेशो होता है, मतलब means N by P ratio, वो डिक्रीज हो जाता है बच्चों। ओके, और एक चीज और कि Beta माइनस जो होगा बच्चों, ये Beta माइनस जो होगा always comes out, always comes out from the nucleus, from the nucleus along with anti neutrino, along with anti neutrino. Okay बच्चा पार्टी, अब जब Beta प्लस की बात करते हैं तो Beta प्लस में क्या होगा वो भी देख लेते हैं कि Beta प्लस में क्या होगा बच्चों, conversion of proton to neutron हो जाएगा, जस्ट उसका उल्टा। तो Beta प्लस डीके में क्या होगा बच्चों, conversion of beta plus decay में कन्वर्जन होगा प्रोटॉन टू न्यूट्रॉन में। तो इसका मतलब अगर प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट होगा तो निकालेगा एक पॉजिट्रॉन प्लस न्यूट्रिनो, इसको बोलते हैं बच्चों पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन, और इसको बोलते हैं न्यूट्रिनो। तो इसका मतलब अगर Beta माइनस डीके हुआ तो इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो निकलते हैं, और Beta प्लस डीके हुआ तो पॉजिट्रॉन और न्यूट्रिनो निकलते हैं। इसका मतलब यहाँ पे अगर आप इसकी इक्वेशन लिखोगे एक्स जेड ए, तो यहाँ पर ए पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जेड में एक डिक्रीज हो जाएगा। देखो प्लस होगा तो यहाँ माइनस वन कर देना और माइनस होगा तो यहाँ प्लस वन कर देना, डायरेक्ट ट्रिक है बच्चों। सो वाई जब लिखोगे आप तो यहाँ लिखोगे जेड माइनस वन, ये ए ऐसा का ऐसा ही रहेगा, और यहाँ पे जो निकलेगा पॉजिट्रॉन निकलेगा, जिसको आप इस तरह से भी शो कर सकते हो, Beta प्लस वन और जीरो प्लस निकलेगा neutrino. Okay, so beta plus decay में क्या होगा बच्चों, न्यूट्रॉन अपॉन प्रोटॉन का जो रेशो होगा, means N by P ratio, वो हो जाएगा इंक्रीज। ओके, और दूसरी बात कि Beta प्लस जो होगा यहाँ वो comes out from the nucleus along with neutrino. Beta plus zero comes out from the nucleus along the neutrino. Okay, फिर आता है बच्चों गामा डिके, लास्ट हमारा प्रोसेस है gamma decay. So we can write gamma decay. देखो बच्चों गामा डीके एक्चुअली में बहुत स्पेशल चीज़ है। जैसे सिमिलर टू एन एटम, हम एक चीज़ लिखते हैं similar to an atom, okay, nucleus also have certain energy levels, nucleus also have certain energy levels, okay, and nucleons occupies them, and nucleon, nucleon किसको बोलते हैं बच्चों, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन को, दोनों को मिला के न्यूक्लियन बोलते हैं, and nucleon occupy them. Okay, तो जिस तरह से एटम्स में एनर्जी लेवल्स होते हैं उसी तरह से न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस में भी क्या होते हैं, कुछ एनर्जी लेवल्स होते हैं, जो किसमें होते हैं बच्चों, जो कौन ऑक्यूपाई करता है, nucleon. Nucleon means proton plus neutron. Okay, so after alpha decay बच्चों ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आफ्टर alpha डिके और beta decay daughter nucleus may be in excited state. तो जैसे या तो alpha डिके हुआ या Beta डिके हुआ तो जो डॉटर न्यूक्लियस है वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है। Okay, and return to the ground state. अगर वो ग्राउंड स्टेट में आएगा तो बच्चों क्या होगा, आपको बोहर का मॉडल पता है, अगर हाई एनर्जी लेवल से लो एनर्जी लेवल में आता है तो वो उतनी ही एनर्जी के फोटोन रिलीज करता है। ओके, तो वो क्या करता है बच्चों, हाई एनर्जी के जब फोटोन रिलीज करेगा, जिनको आप क्या बोलते हो, गामा फोटोन्स।
इनको क्या बोलते हो आप, gamma photons. High energy means mega electron volt order की जो एनर्जी होगी वो रिलीज करेगा। एक्चुअली में होता है क्या, जैसे Alpha Beta decay होता है तो वो जो डॉटर न्यूक्लियस होता है वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, लेकिन जब वो वापस रिटर्न बैक होता है तो वो हाई एनर्जी की गामा फोटॉन्स रिलीज करता है। ओके, सिमिलरली आप एक चीज़ सोचो, ये जैसे जैसे एटम में होता है, जैसे सीरीज होती है सर्टन एनर्जी लेवल्स की, वैसे न्यूक्लियस में भी होती है। जो कौन ऑक्यूपाई करता है, न्यूक्लियन ऑक्यूपाई करते हैं। तो जैसे Alpha Beta decay हुआ, इसका मतलब गामा डीके इस गामा डीके कब होगा, Alpha Beta decay के बाद में, तभी because alpha beta alpha या Beta decay होगा तभी वो एक्साइटेड स्टेट में जाएगा, और एक्साइटेड से वापस ग्राउंड स्टेट में आएगा तो क्या होगा बच्चा पार्टी, गामा फोटॉन्स रिलीज करेगा जिनकी एनर्जी जो होगी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऑर्डर की होगी। ओके, इसमें ना तो जेड में चेंज आता है ना ही ए में चेंज आता है। ओके, सो आप लिखोगे जब गामा डीके होता है बच्चों तो ना जेड में चेंज आएगा ना ए में चेंज आएगा। इसका मतलब इक्वेशन ऑफ गामा डीके लिखोगे तो ये हो जाएगा एक्स जेड ए। ओके, अब इसके इसमें और इसमें क्या डिफरेंस करेंगे, जो अगर आप ये गामा डीके कराओगे तो ये भी एक्स जेड ए ही रहेगा। ओके बच्चा पार्टी, प्लस क्या निकालेगा, क्या रिलीज करेगा, गामा फोटॉन्स। गामा फोटॉन्स की एनर्जी कैसे लिखते हैं बच्चों, एच न्यू। ओके, अब इसमें और इसमें कैसे डिफरेंस करेंगे बच्चों, यहाँ पे लगा देंगे अपन एक स्टार। इस स्टार का मतलब क्या होगा बच्चों, इस स्टार का मतलब होगा ये एक्साइटेड न्यूक्लियस है। स्टार किसको शो कर रहा है, ये एक एक्साइटेड न्यूक्लियस है बच्चों। ओके, तो बोर्ड में पूछा गया सवाल है कि इस स्टार का मतलब क्या है, ये एनसीईआरटी में भी स्टार लगा हुआ है, इस स्टार का मतलब है ये जो न्यूक्लियस है वो एक्साइटेड स्टेट है। ओके, और एक चीज और पूछी गई है जेई में, that is that, पहली बात तो जेड और ए में कोई चेंज नहीं होता। And the second thing is that gamma emission do not change the structure of nucleus. Gamma emission do not change the structure of nucleus. Okay, so ये गामा के लिए हो गया। ओके बच्चा पार्टी, अब आता है properties of neutrino and anti neutrino. Next हम बात करेंगे properties of neutrino and anti neutrino. Okay बच्चा पार्टी, सो नेक्स्ट हेडिंग है हमारा properties of neutrino and anti neutrino. Okay, तो पहली बात तो दोनों में क्या चीज कॉमन है, बोथ आर चार्जलेस। तो चाहे न्यूट्रिनो की बात कर दो चाहे एंटी न्यूट्रिनो की बात करो, है ना, दोनों क्या है बच्चों, चार्जलेस हैं। ओके, और इनका जो रेस्ट मास होता है ऑलमोस्ट रेस्ट मास जीरो होता है। Okay, because very light particles, so have almost rest mass zero, या we can write zero rest mass. Why? Because they are very light particles, very light particles. Okay, अब इनमें क्या होता है बच्चों, स्पिन क्वांटम नंबर होता है, तो have, have spin quantum number, वो क्या होता है बच्चों, प्लस माइनस हाफ होता है, या आप एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ते ही हो केमिस्ट्री में। And spin angular momentum, and spin angular momentum which is equals to plus minus h upon 2 pi. Okay, ये किसके इक्वल हो गया बच्चों, सिमिलर टू, किसके सिमिलर हो गया, सिमिलर टू इलेक्ट्रॉन। ओके, अब ये किसके द्वारा सजेस्टेड किए गए थे बच्चों, ये पाउली द्वारा सजेस्टेड थे। Okay, so next point is that point number 4, these are suggested by Pauli, these are suggested by Pauli, okay, to explain the problems of energy conservation, to explain the problems of energy conservation. This is the line of NCERT. Please MTG की बुक में भी ये गिवन है, इसको थोड़ा ध्यान से रखिएगा। These are suggested by Pauli to explain the problems of energy conservation. Okay, linear momentum conservation, linear momentum conservation and spin conservation, spin angular momentum conservation किसमें, Beta decay में। तो स्पिन कंजर्वेशन और spin angular momentum conservation spin angular momentum conservation. और ये सब किसमें बात चल रही है बच्चों? In beta decay, because beta decay में निकलते हैं न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो। ओके, एक चीज और जो सबसे ज्यादा पूछी जाती है बच्चों कि in beta decay parent and daughter are isobar. In beta decay parent and daughter are isobar. Okay बच्चा पार्टी, हो गया। एक स्पेशल पॉइंट और आता है बच्चों, वो भी डिस्कस कर लेते हैं कि in beta decay either an electron और a positron is emitted by a nucleus. In beta decay either an electron or a positron means E plus. In beta decay, either an electron or a positron E plus is emitted by a nucleus, is emitted by a nucleus along with antineutrino or neutrino, along with antineutrino or neutrino. The emitted particles share the available disintegration energy. Okay, the electrons and positrons emitted in beta decay have a continuous spectrum of energy from 0 to a limit. इसका मतलब अगर आप इसकी एनर्जी लिखोगे तो you can write delta M multiplied by C square. और आपको पता ही है कि जो Beta का जो स्पेक्ट्रम होता है वो कैसा होता है बच्चों, कंटिन्यूअस एनर्जी स्पेक्ट्रम होता है। ओके, सो ये कुछ चीज़ें थी बच्चों जो हमने देखी। अगर आपको इसकी क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है तो हम वो भी कर सकते हैं। ओके, सो ये क्वेश्चन करके देखते हैं बच्चों। तो एक एग्जांपल से समझते हैं एक्चुअली में इसको यूज़ कैसे करें। सो, जैसे ये आपने ले लिया थोरियम 90 एंड 234, इसमें सबसे पहले हुआ Alpha decay, देन आपके पास बना एक्स बी एंड ए, फिर इसमें हुआ Beta ज़ीरो माइनस, फिर बना आपके पास Y C and D, okay. फिर हुआ पी, आपके पास बना थोरियम 230 एंड 90। आपको बताना है A B C D and identify the particle P, okay. इस पी पार्टिकल को आपको पहचानना है और ए बी सी डी बताना है। तो बच्चों जब Alpha पार्टिकल alpha डीके होगा तो यहाँ पे कितने का चेंज हो जाता है, 4 का, तो ये हो जाएगा आपके पास 230, ओके। और यहाँ पे कितने का चेंज होता है, 2 का, इसका मतलब ये हो जाएगा 88। ए और बी की वैल्यू पता पड़ गई आपको, ओके। तो Beta माइनस डीके हो रहा है तो ए में तो कोई इफेक्ट आता नहीं है, इसका मतलब ये हो जाएगा 230 और यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, इसका मतलब ये हो जाएगा 89, ओके बच्चों। अब एक चीज़ सोचो, यहाँ पर ये 230 है, यहाँ पर ये 230 है, यहाँ पर ये एक इंक्रीज हो गया, इसका मतलब कौन सा पार्टिकल है ये, Beta minus and zero, okay बच्चों, समझ गए कैसे करना है। यहाँ पे प्लस वन हो रहा है, यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं है, तो ये किसमें होता है, Beta माइनस डीके में होता है, ओके। सो आप इस तरह के कोई भी सवाल आएगा Beta प्लस से Beta माइनस से, अगर गामा होता तो भी चेंज को ना ए में चेंज होता ना जेड में चेंज होता, तो वो गामा हो जाता। तो I hope ये आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। इसमें मैंने कंप्लीट जो भी थी Alpha Beta गामा के बारे में वो सारा कुछ बता दिया है। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो please I say you can like this channel, subscribe and share. Thank you.